एरफोर्स का कार्गो हलिकॉप्टर रुद्ड प्रयाग में क्रैश हो गया है MI-17 हलिकॉप्टर क्रैश में 6 लोग जख्मी हुए है हलिकॉप्टर आमी का समान लेकर केदार ना ज़ा रहा था ये तस्बीर हम आपको दिखा रहे है हलिकॉप्टर क्रैश की छे लोग हमने आपको बताया समें सवार थे सभी जखमी हुए हैं इस वक्त की एहम ख़बर यही है हरेंद्र नेगी हमारे सायोगी और जानकारी देंगे हरेंद्र क्या अपडेट है ननीजा मैं बता दो कि शुबह ये जो 17 जो जालता है वह हैली सेवाओं के दर या 12 मिन तक ही होती है जैसे ही है हैलीकप्टर हैलीकट की वो जा रहा था ऐसे ही एक्रेस हो गया इसमें जो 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 जखमी हुए है जब जो सुछना प्राफ हुई है निन के सुछनों से तो उन्होंने बताया है कि छे लोग इसमें सवाब पे ये सामान लेके जागदार पे केदानात आ रहा था और ये सुबह की घड़ना है सवा आर बजे की घड़ना है जैसे ही हैलीकट के नजबिक आया ऐसी ही क्रेस हो गया तो आभी तक छे लोग गायल हुए है बहुत्ति अब सुच्डू से हावल, बहुत्ति तुच्ञिंट, कि ट्लारी नहीं के है क्योंकि चुदानीक्वकार ये से खंडि लोग इसमें और ये तौनुन writes तो हेली सेवादी में गरी जाएगी हैउन गहुत्त आ रहा सबस्क्राइब बिलकोल हरें तो बेसक्म से संपर्क में होंगे जैसा कि आपने बताये कि सेर्फ हेलिकॉप्टर के जरीय ही जल्दी वहां पर पहुचा जा सकता है तो कोई रिलीफ हेलिफ भापर भीजा जा रहा है इन लोग को महां से लाने के लिए अब जिल्दी कारी से क्योंकि लगातार फोन चल रहे हैं लिकर संपर्थ नहीं हो पारा है लिकर हम भी कोशिट कर रहे हैं किस तरह से हमें जानकारी प्राफ होती है उश्मेर्यमक कर रहे हैं जे यॉश्ममेर फैस पड़ी जो में सवार्त है इसमें और इसमें अल्रेशन कि पैलिटर भी शामिल था में सपड़ dat लोग कॉसने इंडिकाषी के पास में जहां वहां जो हैलिपेट में जो सामन जाना था वहां से उस वड़ान भर के वो सावन वहां से केरानात के लिए ले ले जाया जा रहा था और तुझे तुझे की करा अच्छे छे छे लोग इसमें सवास देजी